नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड के सचिव ने दिया 22-23 के लिए बजट तैयार करने का आदेश। वित्त विभाग के प्रधान सचिव अजय कुमार सिंह ने सारे विभागों से वर्ष 2022-23 के बजट तैयार कराने को कहा है। उनसे कहा गया है कि बजट तैयार करने के दौरान जीवन और आजीविका की सुरक्षा को केंद्र में रखा जाए। कोविड नाइन्टीन के कारण जो परिस्थिति उत्पन्न हुई है उसके तहत जीवन और आजीविका की सुरक्षा पर ध्यान देना आवश्यक है। इसके साथ ही बजट तैयार करने में इसका भी ख्याल रखा जाए कि गत वर्षों में शुरू की गई योजनाओं का लक्ष्य प्राप्त हो सके। ऐसी योजनाएं भी नए वित्तीय वर्ष में लिए जाएं जिनसे अधिकतम जन कल्याण का लक्ष्य हासिल हो सके। मौसम वैज्ञानिक अभिषेक आनंद ने बताया कि एक कम दबाव का क्षेत्र दक्षिण पूर्व बंगाल की खाड़ी और उत्तरी अंडमान समुद्र के ऊपर बना हुआ है। इसके चक्रवाती रूप में बदलकर पश्चिम की तरफ बढ़ने की संभावना है। इसके बाद ये चक्रवाती क्षेत्र गुरुवार को दक्षिण पश्चिम बंगाल की खाड़ी से दक्षिण आंध्र प्रदेश और उत्तरी तमिलनाडु के तट पर टकरा सकता है। इस कारण इन दोनों राज्यों में मध्य से भारी बारिश होने की संभावना है। बता दें, लैंड फॉल होने के बाद इसके उत्तर की तरफ बढ़ने की भी संभावना है। झारखंड पुलिस खरीदेगी सात पॉइंट पाँच आठ करोड़ का हथियार। झारखंड पुलिस सात करोड़ अंठावन लाख तीस हजार रुपये का हथियार खरीदने जा रही है। इसके लिए राशि स्वीकृत हो चुकी है। केंद्र से मिलने वाले पुलिस आधुनिकीकरण मद की राशि से ये हथियार खरीदे जाने हैं। इसके लिए पुलिस मुख्यालय से आईजी प्रोविजन प्रभात कुमार ने केंद्रीय गृह मंत्रालय को पत्र लिखकर स्वीकृति राशि के अनुरूप परफॉर्मेंस बिल के लिए ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड को आदेश देने का आग्रह किया है। जो हथियार खरीदे जाने हैं उनमें से सबसे अधिक तीन करोड़ अंठावन लाख पचास हजार रुपये की लागत से नाइन एम एम पिस्टल खरीदे जाएंगे। देवघर एम्स का मई 2022 में पीएम मोदी करेंगे उद्घाटन। दिल्ली में स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय में केंद्रीय स्वास्थ्य सचिव राजेश भूषण की अध्यक्षता में देवघर एम्स की वित्त समिति की बैठक हुई। बैठक में मुख्य रूप से समिति के सदस्य गोड्डा सांसद डॉक्टर निशिकांत दुबे व देवघर एम्स के निदेशक डॉक्टर सौरभ वैष्णव शामिल हुए। बता दें, बैठक में तय किया गया कि अप्रैल 2022 तक देवघर एम्स का 750 बेड का अस्पताल पूरा कर देना है। मई में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के हाथों देवघर एम्स का उद्घाटन होगा। आदिवासी बहुल गांवों पर चौंसठ सौ छियासठ करोड़ खर्च करेगी सरकार, झारखंड के आठ सौ सत्ताईस गांव शामिल। आदिवासी बहुल गांव के विकास पर केंद्र सरकार चौंसठ सौ छियासठ करोड़ रुपए खर्च करने जा रही है। ये पैसे गांवों को टेलीकॉम से जोड़ने के लिए किए जाएंगे।
गांवों को सोलर पावर के जरिए संचार व्यवस्था से जोड़ा जाएगा। बता दें, केंद्रीय मंत्री अश्विनी वैष्णव ने बुधवार को यह जानकारी दी। श्री वैष्णव ने कहा कि केंद्र सरकार ने जनजातीय गौरव दिवस के तहत आदिवासी बहुल गांव को संचार सुविधा उपलब्ध कराने के लिए चौंसठ सौ छियासठ करोड़ रुपए के बजट को मंजूरी दी है। लोहरदगा में दो नक्सली ने किया सरेंडर। झारखंड को नक्सल मुक्त बनाने के उद्देश्य से राज्य सरकार द्वारा सरेंडर पॉलिसी नई दिशा के तहत बुधवार को प्रतिबंधित उग्रवादी संगठन माओवादी के सब जोनल कमांडर विष्णु दयाल नगेसिया व एरिया कमांडर आकाश नगेसिया ने सरेंडर किया। दोनों नक्सलियों ने जिले के डीसी, एसपी व सीआरपीएफ कमांडेंट सहित अन्य सीनियर अधिकारियों के समक्ष सरेंडर किया। समर्पण नीति के तहत दोनों को एक एक लाख रुपए व पुनर्वास की व्यवस्था करने की बात कही गई। निजी क्षेत्र में पचहत्तर प्रतिशत स्थानीय लोगों को रोजगार। सत्तारूढ़ झारखंड मुक्ति मोर्चा निजी क्षेत्र में स्थानीय को रोजगार में प्राथमिकता की अपनी मांग पर अडिग है। बता दें, पार्टी महासचिव सह प्रवक्ता विनोद पांडे के मुताबिक राज्य सरकार ने निजी क्षेत्र में पचहत्तर प्रतिशत स्थानीय लोगों को नियोजित करने की नीति बनाई है। इसका पालन निजी क्षेत्र की कंपनी को करना चाहिए। जो कंपनियां यहां कार्यरत हैं उन्हें स्थानीय को रोजगार में प्राथमिकता देना चाहिए। कंपनियां राज्य के संसाधन का उपयोग करती है और यहां से मुख्यालय बाहर ले जाना चाहती है, इसका प्रतिकार किया जाएगा। बता दें, जमशेदपुर में संगठन के निर्देश पर आंदोलन आरंभ किया गया है। बिजली कटौती कर रहा डीवीसी ने अब नदियों में पानी का मांग रहा पैसा। राज्य के सात जिलों में बिजली की लगातार कटौती कर रहे दामोदर घाटी निगम ने अब अपने अधीन जलाशयों व नदियों से लिए जा रहे पानी के लिए पैसे की मांग की है। इस संबंध में पेयजल एवं स्वच्छता विभाग को लगातार रिमाइंडर भेजा जा रहा। बता दें, पेयजल विभाग के मुताबिक इससे लघु एवं बृहद ग्रामीण जलापूर्ति योजनाओं पर असर पड़ सकता है। भूगर्भ जल की क्षमता कम रहने के कारण सरकार प्रयास कर रही है कि जहां जलाशय व नदी स्थित है उस क्षेत्र में जलाशय व नदी आधारित जलापूर्ति योजना का निर्माण हो। विभाग के क्षेत्रीय पदाधिकारियों ने मुख्यालय को सूचना दी है कि डीवीसी के अधीनस्थ जलाशयों व नदियों से कच्चा जल लेने के लिए जल शुल्क का बार बार भुगतान करने को कहा जा रहा है। गाड़ी में प्रेशर या मल्टीट्यून हॉर्न मारने वालों के लिए बुरी खबर। वाहनों में मॉडिफाइड साइलेंसर लगाकर सड़कों पर लहरिया कट मारने वाले बाइकर्स के लिए बुरी खबर है। बता दें, बाइक, कार, बस व ट्रक पर अगर प्रेशर हॉर्न या मल्टीट्यून्स हॉर्न लगा है तो उसे उतार ले, क्योंकि परिवहन विभाग पूरी तैयारी में है। बेवजह हॉर्न बजाकर और वाहनों में मल्टीट्यून हॉर्न का उपयोग करना वाहन चालकों को महंगा पड़ सकता है। बता दें, इसी माह वाहनों से प्रेशर हॉर्न हटाने के लिए विशेष रूप से जांच अभियान चलाया जाएगा। जांच के दौरान वाहनों में मल्टीट्यून्स हॉर्न और मॉडिफाइड साइलेंसर लगाने वालों पर कार्रवाई की जाएगी।
झारखंड में कोरोना के 14 नए केस मिले हैं, जबकि 22 मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। झारखंड में कोरोना के कुल एक्टिव केस की संख्या एक सौ सैंतीस है। भारत में ग्यारह हज़ार चार सौ सड़सठ नए केस मिले हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या एक लाख छब्बीस हज़ार सात सौ सैंतीस है। अब एक ही मटेरियल से कोरोना की जांच और इलाज। झारखंड ने कोरोना से जंग में अपना योगदान दिया है। बता दें, राज्य में वैक्सीनेशन की रफ्तार भले ही धीमी हो, लेकिन यहां के वैज्ञानिक कोरोना का इलाज ढूंढने में भी सफलता के करीब हैं। बता दें, राजधानी रांची के मेसरा स्थित बिरसा इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी के एक प्रोफेसर ने एक ऐसा मटेरियल तैयार किया है जिससे सस्ते में कोरोना की जांच होगी, साथ ही इसी मटेरियल से कोरोना की दवा भी तैयार होगी। बीआईटी मेसरा के assistant professor doctor Abhimanyu Dev ने अगस्त 2020 में इस अहम प्रोजेक्ट पर काम करना शुरू किया था। वैज्ञानिक एवं प्रौद्योगिक मंत्रालय से उनके प्रोजेक्ट को मंजूरी मिल चुकी है। झारखंड में सभी विभागों में प्रोन्नति पर रोक लगाने से संबंधित आदेश वापस। राज्य सरकार सभी विभागों में प्रोन्नति पर रोक लगाने से संबंधित अपने आदेश को वापस लेगी। उक्त आदेश दिसंबर 2020 में मुख्य सचिव ने जारी किया था। यह जानकारी मौखिक रूप से महाधिवक्ता राजीव रंजन ने हाई कोर्ट के justice doctor S N Pathak की अदालत में मंगलवार को मामले में चल रही सुनवाई के दौरान दी। अदालत ने महाअधिवक्ता का पक्ष सुनने के बाद राज्य सरकार को लिखित रूप से शपथ पत्र दायर करने का निर्देश दिया। बता दें, अगली सुनवाई 6 दिसंबर की होगी। प्रार्थी की ओर से अधिवक्ता चंचल जैन ने पक्ष रखते हुए अदालत को बताया कि कोरोना के देखते हुए मुख्य सचिव ने 24 दिसंबर 2020 को पत्र निकालकर प्रोन्नति पर रोक लगा दी थी। झारखंड की बेटियां अब सिर्फ दस रुपये में कर सकेगी MTech. Jharkhand university of technology में झारखंड की लड़कियों को अब एमटेक जैसे महत्वपूर्ण कोर्स में नामांकन और ट्यूशन फीस के रूप में सिर्फ दस रुपये ही जमा करने होंगे। बता दें, दो वर्ष के इस कोर्स में झारखंड की सभी कोटि की छात्राओं को पहले वर्ष में सिर्फ इकहत्तर सौ साठ, जिनमें अड़सठ सौ रुपये स्टूडेंट एमिनिटीज फंड व रजिस्ट्रेशन शुल्क के रूप में तीन सौ पचास रुपये जमा करने होंगे। वहीं सभी छात्रों और झारखंड के बाहर की छात्राओं को पहले वर्ष में चौदह हज़ार आठ सौ साठ रुपये, जिनमें नामांकन व ट्यूशन फीस के रूप में कुल सतहत्तर सौ दस रुपये जमा करने होंगे। देवघर के पाथरोल काली मंदिर में पूजा कराने को लेकर पुरोहित व राज परिवार के वंशजों के बीच बुधवार को एक बार फिर विवाद हो गया। इस कारण घंटों पूजा बंद रही। विवाद के बीच दोनों पक्षों ने अपना अपना ताला मंदिर के मुख्य द्वार पर जड़ दिया। इस दौरान पुरोहित परिवार से बड़ी संख्या में महिलाएं मंदिर पहुंच गई और राज परिवार का विरोध करते हुए मंदिर के मुख्य द्वार पर धरना पर बैठ गई। बता दें, मंदिर में विवाद व ताला जड़ने की सूचना मिलने पर मंत्री हफीजुल हसन एसडीओ मौके पर उपस्थित होकर दोनों पक्षों से वार्ता कर मंदिर का ताला खुलवाने का प्रयास किया।
रांची में एक लाख से अधिक अपात्र लोगों के पास राशन कार्ड। रांची जिला प्रशासन ने एक बार फिर से वैसे अपात्र लोग जिन्होंने अब तक राशन कार्ड सरेंडर नहीं किया है, उन्हें कार्ड सरेंडर करने का अल्टीमेटम दिया है। बता दें 30 नवंबर तक कार्ड सरेंडर करने का निर्देश दिया है। बताया जाता है कि रांची जिला अंतर्गत ऐसे लोगों की संख्या करीब एक लाख है, उन्हें अपना कार्ड जिला आपूर्ति कार्यालय में जमा कर देना है, अन्यथा ऐसे लोगों को चिन्हित कर उन पर कार्रवाई की जाएगी। हालांकि कई बार निर्देश देने के बाद भी अब तक रांची जिला में पैंतीस सौ ही राशन कार्ड सरेंडर किया जा चुका है। रामगढ़ में 60 लाख की लागत से बन रहा कोल्ड रूम। रामगढ़ जिले के पतरातू प्रखंड अंतर्गत बीचा, हरिहरपुर व सांकी पंचायत में कुल साठ लाख बारह हजार की लागत से तीन अलग अलग कोल्ड रूम यानी शीतगृह तैयार कराया जाएगा। प्रत्येक योजना बीस लाख चार हजार रुपये में पूरी की जाएगी। इस योजना को cold room for vegetable and fish नाम दिया गया है। इसमें सब्जियों के साथ साथ मछलियां रखी जाएंगी ताकि सब्जियां व मछलियां ज़्यादा समय तक ताज़ी रहे। जेएससीए स्टेडियम में होने वाले भारत न्यूजीलैंड मैच को लेकर सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए गए हैं। बता दें रांची में जहां एक हज़ार से अधिक अतिरिक्त जवानों की तैनाती की गई है, वहीं डीएसपी स्तर के 10 अधिकारियों को विधि व्यवस्था व यातायात व्यवस्था के संधारण के लिए तैनात किया गया है। राज्य पुलिस मुख्यालय के आईजी मानवाधिकार ने इस संबंध में आदेश जारी कर दिया है। बता दें जिन अधिकारियों की तैनाती रांची जिला में की गई है उनमें जयपुवन डीएसपी शिवेंद्र शामिल हैं। सरना कोड को लेकर सात को प्रदर्शन। राष्ट्रीय आदिवासी समाज सरना धर्म रक्षा अभियान की बैठक बुधवार को करमटोली स्थित रांची प्रेस क्लब में हुई। अध्यक्षता डॉक्टर कर्मा उरांव ने की। बैठक में तीन सूत्री निर्णय लिया गया। सहमति बनी कि सरना धर्म कोड की मांग को लेकर छः को सभा और सात दिसंबर को विभिन्न राज्यों के प्रतिनिधि दिल्ली के जंतर मंतर में सत्याग्रह सह धरना देंगे। इसके माध्यम से सरना धर्म कोड की मांग को लेकर दस्तक दी जाएगी। धन्यवाद।